Hindi club में फिर से आपका एक बार स्वागत है। ये वीडियो विशेष रूप से बिहार STET से संबंधित है। आज इस वीडियो में हम लोग LCM और HCF को पढ़ेंगे, यानी लघुत्तम समापवर्तक और महत्तम समापवर्तक को पढ़ेंगे। बहुत ज़रूरी है क्योंकि बिहार STET के सिलेबस में ये दिया गया है। अब आप यहाँ पे पूछेंगे कि बिहार STET का सिलेबस कहाँ दिया गया है, तो बिहार बोर्ड के ऑफिशियल साइट पे दिया गया, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। पुराने वीडियो में भी हमने लिंक डाल दिया है, official link. इस वीडियो में भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दो लिंक दे देंगे, एक तो official link दे देंगे जहां से पता चल जाएगा बिहार के बिहार बोर्ड के ऑफिशियल साइट पे है, और दूसरा लिंक दे देंगे गूगल ड्राइव वाला। अब चलिए बिना इधर उधर का बात करें टू दी पॉइंट बात करते हैं। तो देखिए, लघुत्तम समापवर्तक और महत्तम समापवर्तक पढ़ने से पहले कुछ चीज़ें और भी जानना चाहिए, जैसे अपवर्त। अब ये भी उसी से संबंधित है, हो सकता है ये पूछा जा सकता है। सबसे पहले आप पूछेंगे अपवर्त मीन्स क्या होता है, ये क्या पढ़ा रहे हैं, तो अपवर्त को कहते हैं हम लोग गुणज। देखिए हमने अंडरलाइन कर दिया, ये नाम मिलेगा तो समझ जाइए ये अपवर्त है। पूछ सकता है कि तीन का अपवर्त लिखे, तो तीन का अपवर्त निम्न में से कौन सा है, तो याद रखिएगा तीन का पहाड़ा, तीन का पहाड़ा तीन का अपवर्त है। जैसे आप कहते हैं ना तीन तीन होता है, तीन छः होता है, फिर तीन नौ होता है, तीन बारह होता है, तीन पंद्रह होता है, ये तीन का अपवर्त है, यानी तीन का गुणज है। गुणज दे, अपवर्त दे, तो ये सब क्या है, तो ये सब आपका अपवर्त है। चार का पूछेगा तो चार का पहाड़ा याद कर लीजिए। तो इसका अगर परिभाषा देखा जाए तो क्या होता है, वे संख्याएं जो दी गई संख्या से पूर्णतया विभाजित हो जाए उस दी गई संख्या के अपवर्त है। उस दी गई संख्या के क्या है, अपवर्त है। अपवर्त को हम ये कह सकते हैं LCM. अपवर्त को क्या कह सकते हैं, ये आगे चल के क्या बनेगा, LCM, लघुत्तम समापवर्तक। लघुत्तम समापवर्तक। जब भी गुणज का चर्चा होगा तो याद रखिएगा लघुत्तम समापवर्तक का चर्चा हो रहा है। लिख लीजिए एक जगह, ये थोड़ा सा कंफ्यूज करने वाला वर्ड है लेकिन हमेशा याद रखिएगा। एक लाइन में लिखिए अपवर्त गुणज अंग्रेजी में ये, और LCM बराबर तीन बराबर ये तीन का पहाड़ा, एक लाइन में लिख लिया। अब इससे क्या होगा, हमेशा के लिए आपको याद हो जाएगा एक बार रिवीजन करने के लिए। कभी-कभी प्रश्न पूछ ही देता है कि सात के प्रथम पांच अपवर्तों का योग क्या होगा, पांच अपवर्तों का योग क्या होगा, प्रथम पांच पूछ देगा, अपवर्त भी नहीं जानते तो कैसे क्लियर होगा। अब यहां पे क्लियर होगा कि सात के प्रथम पांच अपवर्त मीन्स क्या, सात का गुणज, तो सात का गुणज यानी सात का टेबल, तो सात का टेबल क्या होता है, पांच, सात, सात दूनी चौदह, सत्रह इक्कीस, सत्तर अट्ठाईस, सात पच्चीस पैंतीस, पांच हो गए, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। अब इसको क्या करेंगे, जोड़ देंगे, तो सात चौदह इक्कीस अट्ठाईस पैंतीस जोड़ा हमने एक सौ पाँच आ गया, क्लियर हो गया, जोड़ आना चाहिए बाबू। तो ये हो गया अपवर्त।
अगला एक और प्रश्न लेंगे, <clears throat> ये है 50 तथा 100 के बीच 18 के अपवर्तों की कुल संख्या कितनी होगी? कुल संख्या कितना है? अब 50 और 100 के बीच अगर देखा जाए तो 18 का पहाड़ा पढ़ लीजिए, तो 50 और 100 के बीच 18 का पहाड़ा पढ़िएगा तो आपको आएगा चौहत्तर, सॉरी, चौवन, बहत्तर और नब्बे। नब्बे के बाद क्या हो जाता है, 18 के ऊपर हो जाएगा। नब्बे प्लस अट्ठारह जोड़िएगा तो क्या हो जाएगा, ऊपर चला जाएगा। नब्बे, दस, सौ हो जाएगा और आठ हो जाएगा। तो इस तरीके से देखिएगा तो आपका क्या हो जाएगा, ऊपर हो जाएगा। कुछ सौ से अंदर रखना था और पचास से ऊपर रखना चाहिए था। तो अठारह का पहाड़ा पढ़ के देख लीजिए, नहीं तो अठारह को पहाड़ा नहीं आता तो गुणा करके देख लीजिए, अठारह गुणे एक हो जाएगा। ऐसे करते हुए आगे बढ़िएगा तो निश्चित रूप से आपको चौवन मिलेगा। तो नहीं भी आता है तो इस तरीके से कर लीजिएगा, अठारह गुणे दो। अब देख लीजिएगा पचास के ऊपर कौन आ रहा है। अब इस तरीके से हमने देखा क्या आया आंसर मेरा, एक, दो और तीन। तो अपवर्तों की संख्या कितनी होती है, तीन। बहुत आसान है। अपवर्त का मतलब हमने बता दिया, गुणज होता है, और ये किससे कोरिलेटेड हो जाएगा, ये हो जाएगा लघुत्तम समापवर्तक। एक होता है अपवर्तक, तक आ गया ना, तक, तक मीन्स होता है महत्तम समापवर्तक। तक मीन्स क्या होता है, महत्तम समापवर्तक। बहुत आसान है, इजीली तरीके से समझिएगा, लंबा टॉपिक है, बहुत सारी चीजें क्लियर करना है आपको। ये पूछ दे कि वे संख्या जो दी गई संख्या को पूर्णतया विभाजित कर दे, उस दी गई संख्या के अपवर्तक यानी फैक्टर या गुणनखंड कहलाती है। तो याद रखिए, अब यहाँ पे क्या लिखेंगे, लिख देंगे अपवर्तक, गुणनखंड, और देखिए क्या क्या लिखिएगा, पहला लिखिएगा अपवर्तक, डैश दे के लिखिएगा फैक्टर, फिर डैश दे के लिखिएगा गुणनखंड, फिर लिखिएगा डैश दे के अट्ठारह, और ये लिख दीजिएगा। यानी अपवर्तक मीन्स होती है वे संख्याएँ जो दी गई संख्या को पूर्णतः विभाजित कर दे। अब 18 में क्या क्या भाग लगेगा ये बताइए। तो कहिएगा सर एक से भाग लग जाएगा, फिर कहिएगा सर दो से भाग लग जाएगा, फिर कहिएगा कि सर तीन से भाग लग जाएगा, फिर कहिएगा सर छः से भाग लग जाएगा, सर नौ से भी लग जाएगा, उसके बाद कहिएगा सर लास्टली अठारह से लगेगा। इसको देखिएगा तो ये एक दूसरे से कोरिलेटेड होते हैं। ये यहाँ गया और ये कहाँ गया, नौ वाले पे जाएगा और ये दोनों आपस में जाएगा। ये एक दूसरे से यानी अठारह बार में जाएगा, दो नौ बार में जाएगा, तीन छः बार में जाएगा और ये समाप्त हो गया। इतनी संख्या उसमें लगता है। को अपवर्तक अगर दे दे तो समझ जाइएगा क्या, गुणनखंड, यानी किससे किससे वो विभाजित हो जाए वो संख्या। ये आगे चल के मसा हो जाएगा, ये आगे चल के क्या हो जाएगा, महत्तम समापवर्तक। आगे चल के क्या हो जाएगा, महत्तम समापवर्तक। क्लियर हो गया। अब यहाँ पे पूछा जाए कि 36 के अपवर्तकों को यानी गुणनखंडों की संख्या क्या है, तो अब देखिए किससे किससे भाग उसमें लगता है।
तो उसमें भाग लगेगा आपका एक से, फिर दो से, फिर तीन से, फिर चार से, फिर छः से, फिर नौ से, फिर बारह से, फिर अठारह से, फिर छत्तीस से। अब यहाँ पे देखिएगा कि प्रत्येक संख्या एक दूसरे से को रिलेटेड होते हैं, लेकिन इनकी संख्या सम संख्या नहीं भी हो सकती है, क्योंकि यहाँ पे आंसर भी देखेंगे तो नौ है। अब देखिए ये एक दूसरे से को रिलेटेड होते हुए भी सम संख्या क्यों नहीं है, ये भी प्रश्न बनता है। तो यहाँ पे देखिएगा तो एक जो किससे रिलेटेड है, छत्तीस से रिलेटेड है, दो किससे रिलेटेड है तो अठारह से रिलेटेड है, तीन किससे रिलेटेड है तो बारह से, बारह तीन छत्तीस रिलेटेड है, चार किससे है, नौ चौका छत्तीस, नौ से रिलेटेड है, और छः किससे रिलेटेड होगा तो डबल छः आता है, एक छः लिखेंगे हम क्योंकि छः छः के छत्तीस होता है, तो इसलिए इनकी संख्या जो है टोटल काउंट कीजिएगा तो ये टोटल कितना हो जाएगा, संख्या नौ है और यहाँ पे नौ वाले को टिक कर देंगे। तो ये चीज़ आप समझ गए। अब इसके बाद एक प्रश्न है और इसी प्रश्न से आप हमेशा लघुत्तम समापवर्तक और महत्तम समापवर्तक निकाल सकते हैं, और इसी प्रश्न पे हमने रख दिया है और आराम से आपको लघुत्तम समापवर्तक और महत्तम समापवर्तक यहीं पे क्लियर हो जाएगा और यहीं से आराम से बना सकते हैं उसी विधि द्वारा जो विधि आपको समझाया जाएगा। इस विधि द्वारा नहीं, हम प्रश्न ये लेंगे ताकि आपको कोई दिक्कत नहीं हो, लेकिन आ, मतलब बनाने का तरीका दूसरा करेंगे। इसके साथ ही और भी प्रश्न है तो यहाँ से स्किप मत कीजिएगा, और भी प्रश्न है केवल उसको देखिएगा, यहाँ पे केवल सीख लीजिएगा कि अगर महत्तम और लघुत्तम आता है तो कैसे बनते हैं। चलिए प्रश्न ले लेते हैं। जैसे मैं इन्होंने प्रश्न रखा है कि 25 और 30 का सबसे छोटा सार्वगुणज गुणे 18 और 24 का सबसे सार्वगुणनखंड बराबर क्या होगा। यहाँ पे छोटा सार्वगुणज की जगह पे लिखा जा सकता था LCM, LCM ये भी लिखा जा सकता था, क्या लिखा जा सकता था बाबू, LCM. तो अगर LCM भी लिखता है यहाँ पे एल सी और एम लोग मतलब छोटा सार्वगुणज लिखे या LCM लिखे तो वही मतलब हुआ। सबसे बड़ा सार्वगुणनखंड लिखे या HCF महत्तम समापवर्तक लिखे वही हो जाएगा। ठीक है, लिख लीजिए अगर नहीं समझ में आता है तो। छोटा सार्वगुणज बराबर LCM बराबर लघुत्तम समापवर्तक। दूसरा लिखे सार्वगुणनखंड, सबसे बड़ा सार्वगुणनखंड बराबर HCF बराबर महत्तम समापवर्तक। क्लियर हो गया। अब बराबर है ये बताना है, इन्होंने फॉर्मूला बड़ा खतरनाक लगाया है, ये फॉर्मूला नहीं लगाएंगे दूसरा फॉर्मूला लगाएंगे। कैसे बनेगा, जैसे इन्होंने 25 और 30 का छोटा सार्वगुणज या लघुत्तम निकालना है, कोई ऐसे निकालते हैं हम लोग भाग विधि द्वारा, जो आप जानते हैं 25 और 30 का किससे भाग लगेगा बाबू इसमें, तो आप कहिएगा सर 5 से भाग लगे, चलिए हम 5 से भाग देते हैं, पच्चा पच्चीस और पाँच छक तीस, ऐसे बनाते हैं, पच्चा पच्चीस, पाँच छत्तीस, कितना बार में ये पूर्णतः कट जाता है वो हम लिखते हैं। याद रखिएगा इसमें दोनों संख्या में, दो संख्या हो या तीन संख्या को हम ये देखते हैं कि उसमें भाग लगे, उसमें क्या हो, भाग लगे किसी एक संख्या से, किसी एक संख्या से पूर्णतः वो कट जाए। तो पाँच से ये पूर्णतः कट गया। अब पाँच छः आ गया। अब हम आपसे पूछे पाँच और छः किसी एक संख्या से भाग लग सकता है, तो आप कहिएगा नहीं सर नहीं लग सकता है। तो नहीं लग सकता है तो यहीं पे हम यहाँ पे ख़त्म कर देंगे। आप ये कह सकते हैं सर एक से लगेगा, जब एक से देंगे तो फिर वही संख्या आ जाएगा, तो कोई फायदा नहीं। तो जैसे ही ये भाग लगना दो संख्याओं में रुक जाए तो यहाँ पे हम समाप्त कर देते हैं। अगर यहाँ पे तीन संख्या होता, पच्चीस तीस पैंतीस होता है, तो तीनों को भाग दे के साथ में किसी दो संख्या का देखते हैं कि दो संख्या में भी भाग लगता है कि नहीं। तो इस तरीके से अगर लगता है कि उसे कटा के आगे लेके जाएंगे, ठीक है। वो तीन या चार संख्या तो उसमें दो, दो संख्या भी देखते हैं लघुत्तम वाले में, लिख लीजिए लघुत्तम वाले में दो संख्या से भाग लगेगा तो उसे कटाते रहेंगे, ठीक है। मिनिमम दो संख्याओं में निश्चित रूप से पूर्णतः वो कट जाना चाहिए। तीन संख्या चार संख्या जाए वो मैक्सिमम कितना भी हो सकता है, ठीक। अब चलिए, अब भाग नहीं लगेगा तो इसे आपस में हम गुणा कर देते हैं। अब इसे गुणा करेंगे छः पच्चे तीस, और तीस में पाँच से गुणा करेंगे तो ये आ जाएगा मेरा डेढ़ सौ। तीन पच्चे पंद्रह, जीरो का जीरो हमने लगा दिया। अब गुणा करके आप नॉर्मली देख सकते हैं बहुत सारे तरीके। अब ये आ गया पच्चीस और तीस का सबसे छोटा सार्वगुणज क्या होगा, तो डेढ़ सौ होगा। LCM क्या होगा, डेढ़ सौ होगा। और आपका लघुत्तम समापवर्तक क्या होगा, तो डेढ़ सौ होगा। अब इन्होंने एक और प्रश्न पूछा, अठारह और चौदह का सबसे बड़ा सार्वगुणनखंड यानी मस यानी महत्तम समापवर्तक निकालना है, कैसे निकलेगा। अब इसके लिए इन्होंने ये विधि अपनाया, लेकिन हम ये विधि नहीं अपनाएंगे, हम एक और विधि आपको बताते हैं। अठारह कमा चौदह, इसको ऐसे कर देंगे जैसे लघुत्तम आप निकालते हैं। अब यहाँ पे तरीका याद रखिएगा, लघुत्तम और महत्तम में थोड़ा सा अंतर है, ध्यान से समझिएगा, नहीं तो भाग विधि द्वारा अपना लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है मुझे। नहीं तो यहाँ पे थोड़ा सा समझ लीजिए, मेरा तरीका जो होता है थोड़ा सा यूनिक है, लेकिन बहुत ही ये आसान है। अब यहाँ पे दो संख्या दिया हो, तीन संख्या दिया हो, सब में एक ही संख्या से पूर्णतः वो कट जाना चाहिए। जैसे मैं आप दो संख्या दिया है तो मैं आपसे पूछूं कितना बार में ये कट जाएगा, कहिएगा सर अठारह चौदह सम संख्या से कट जाएगा, सम संख्या से कट जाएगा यानी दो से कट जाएगा, सम संख्या है यानी दो से सर कट जाएगा, तो नौ दूनी अठारह, सात दूनी चौदह। अब मैं पूछूं किसी से कटेगा तो आप कहिएगा सर नहीं कटेगा। तो जिससे ये सारी संख्याएं कट जाए वही हमारा आंसर होता है। किससे कटा है, दो से कटा है, तो मौसम मेरा क्या हुआ, दो आंसर। मौसम क्या हुआ मेरा, दो।
मसा क्या हुआ मेरा? दो। ये दोनों संख्याएं के साथ गुणा भाग कुछ नहीं करते हैं, मसा हम यहाँ से डायरेक्ट निकाल देंगे। हो सकता है कि यहाँ चौदह की जगह चौबीस दिया हो तो फिर से कट जाएगा, किससे? ये तो नौ आ गया, यहाँ पे आ जाएगा बारह, फिर किससे कट जाएगा? तीन से कट जाएगा। अब मान लीजिए दो संख्या है, दो और तीन, दोनों से पूर्णतः सारी संख्या कट रहा है, तो दो और तीन को आपस में गुणा कर देंगे, अगर पूर्णतः वो कट रहा है तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? छः। अगर ये अट्ठारह चौबीस होता तो आंसर क्या हो सकता था, कितना हो सकता था? छः हो सकता था, क्योंकि तीन तरीका नौ और उधर आ जाएगा कितना, चौबीस है, चौबीस का बारह आया तो तीन चौका बारह, तीन तरीका नौ, तीन चौका बारह। निश्चित रूप से अठारह और चौबीस होता तो इसका मौसा कितना आता? छः आता। मौसा कितना आता? छः आता। नहीं, फिलहाल प्रश्न में दिया गया अठारह और चौबीस का सबसे बड़ा सार्वगुणनखंड यानी आपका HCF यानी मस यानी महत्तम समापवर्तक क्या होगा, तो वो दो होगा। अब हमें 150 और दो मिल गया। अब ये क्या कर रहा है, दोनों का गुणनफल यानी दोनों को गुणा कर देंगे, वो मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो 150 और दो है तो पंद्रह दूना तीस, तीस पे एक जीरो बैठा देंगे तीन, मतलब जीरो बैठा देंगे, ये हो गया तीन सौ। तो मेरा करेक्ट आंसर क्या हो गया, तीन सौ। यहाँ तीन सौ कहीं है, बिल्कुल सही। अब आपको समझ में आ गया होगा, नहीं तो रिवाइंड करके देखिए कि कैसे निकालते हैं LCM, कैसे निकालते हैं HCF यानी लघुत्तम महत्तम कैसे निकालते हैं, दोनों क्लियर हो गया होगा। अब केवल समझना है। लघुत्तम का फुल फॉर्म देख लीजिए क्या होता है, को देख लीजिए अंग्रेजी में, लघुत्तम समापवर्तक का अंग्रेजी में देख लीजिए क्या होता है, इसे देख लीजिए, पूछता नहीं है, देख लीजिए। इसके बाद इनकी विधियां हैं, गुणनखंड विधि ये है और इसके बाद आपका भाग विधि ये है, लेकिन आपको इतना नहीं जानना है, लेकिन देख लीजिए दो होते हैं और इस तरीके से ये निकाला जाता है। और इसके बाद भाग विधि द्वारा ये ज्ञात किया गया बहुत सारी संख्याओं का, इसका पूर्णतः विभाजित हो जाती है, ये पूछा गया है। अच्छा हाँ, यहाँ पे ये सब तो जान गए कैसे भाग विधि द्वारा कैसे निकाला जाता है। यहाँ पे कभी-कभी प्रश्न को घुमा भी देता है। प्रश्न पूछेगा आपसे, वह चार अंक के सबसे बड़ी संख्या जो 12, 15, 18 और 27 में से प्रत्येक से पूर्णतः विभाजित होगी। प्रत्येक से क्या हो जाएगी, पूर्णतः विभाजित हो जाएगी। तो पूर्णतः विभाजित होने की बात कहा जाएगा, सबसे बड़ी संख्या की बात कहा जा रहा है चार अंकीय, चार अंकों की, तो पूर्णतः विभाजित होने की बात कहा जाएगा तो समझ जाइएगा उसका क्या निकालना है, लौसा निकालना है। उसका क्या निकालना है, लौसा निकालना है। अब यहाँ पे देखेंगे पंद्रह, बारह, पंद्रह, अठारह और सत्ताईस का लौसा निकाल देंगे तो कितना आएगा, पाँच सौ चालीस। प्रत्येक पांच अंकों की सबसे छोटी संख्या, प्रत्येक तथा पांच अंकों की सबसे छोटी संख्या इसके बाद ज्ञात करेंगे तो सबसे छोटी संख्या पांच अंकों की देखा जाए तो उस पर कितना जीरो रह जाएगा, उस पर चार जीरो और एक, तो सबसे छोटी संख्या आपको प्राप्त हो गया आपका कितना, तो पांच अंकों की एक पे चार जीरो। इसके बाद देखा जाए तो 540 से इसको विभाजित करने पे शेषफल कितना आ जाएगा, तो 280 आ जाएगा। शेषफल कितना आ जाएगा, 280 आ जाएगा। तो अभीष्ट संख्या कितना हो जाएगा, इतना माइनस दो सौ अस्सी, इतना माइनस दो सौ अस्सी, तो आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा, जो भी संख्या है वो, वो आएगा 9720। अब यहाँ पे कहिएगा चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या थी, तो आपने चार अंकों की सबसे, पांच अंकों की अपनी सबसे छोटी संख्या क्यों ली, क्योंकि एक संख्या बढ़ा देंगे और जितना से भाग लग जाएगा उतना मतलब विभाजित हो जाएगा, उतना उससे घटा देंगे तो आपका चार अंक में वो क्लियर हो जाएगा। तो ये लघुत्तम समापवर्तक द्वारा क्लियर कर सकते हैं। ठीक है, हमने क्या किया, फिर से हम समझा दे रहे हैं। हमने ये किया कि इसका जो भी संख्या ये देंगे उसका LCM निकाल लेंगे। LCM निकालने के बाद सबसे बड़ी संख्या कहाँ है, चार अंकों की, तो हम पांच अंकों की सबसे छोटी संख्या ले लेंगे। या छोटी संख्या भी क्लियर हो गई, छोटी संख्या क्या होता है, तो सबसे छोटी संख्या ले लेंगे। अब जो LCM निकला था उससे क्या करेंगे, इसको विभाजित कर देंगे। विभाजित करने पे जितना शेष आएगा उसको उतना संख्या से घटा देंगे, निश्चित रूप से वो चार अंकों में तब्दील हो जाएगा, वही मेरा करेक्ट आंसर होगा। एक और प्रश्न लेंगे, एक और प्रश्न पूछा जाता है कि तीन चौराहों की ट्रैफिक लाइट एक क्रमशः प्रत्येक एक मिनट पचहत्तर सेकंड नब्बे सेकंड बाद बदलती है, यदि वे एक साथ प्रातः सात पचास पर बदले तो पुनः एक साथ कब बदलेंगे? ये प्रश्न पूछा जाता है, कैसे बनाएंगे। इसको बनाने के लिए भी LCM का प्रयोग करते हैं। अब यहाँ पे देखा जाए तो इन्होंने तीन चीज का प्रयोग किया है। पहला, एक मिनट को अगर हम कन्वर्ट करें एक मिनट को, तो एक मिनट साठ सेकंड का होता है, साठ सेकंड ले लिया हमने। उसके बाद कितना है, पचहत्तर सेकंड का, ये पचहत्तर सेकंड ले लिया हमने, और नब्बे सेकंड है तो नब्बे सेकंड। ये एक मिनट को हमने साठ में, साठ सेकंड में इसलिए क्योंकि सारा सेकंड में है इसलिए हमने सबको तब्दील कर दिया। अब तीनों का LCM निकालेंगे तो तीनों का LCM निकालने पे हमें प्राप्त होगा नौ सौ। LCM वैसे ही निकाला है जैसे हमने भाग विधि द्वारा बताया है, तो तीनों का LCM निकाल के हमने देखा कि नौ सौ। अब इन्होंने क्या किया है ना, पाँच से भाग दे दिया, पाँच को हटाने के लिए फिर पाँच से भाग दे दिया, तो इस तरीके से निकालिएगा, जैसे मर्जी वैसे निकाल लीजिए। तो इसका कितना है नौ सौ, और नौ सौ जो होता है सेकंड होता है, इसे क्या करेंगे मिनट में तब्दील करेंगे। मिनट में तब्दील क्यों करेंगे, क्योंकि यहाँ पे क्या दिया गया है सात पचास, एक मिनट दिया गया है, समय जो है घंटा और मिनट, सात बज के कितना मिनट है पचास मिनट, इसलिए इसको मिनट में तब्दील करेंगे। को नौ सौ को साठ से भाग दे देंगे तो मिनट में तब्दील हो जाएगा। तो इसे तब्दील करने के बाद कितना आ गया, पंद्रह मिनट आ गया। अब जो है सात पचास हुआ है तो इसमें कितना जोड़ देंगे, पंद्रह मिनट जोड़ देंगे, जो हमारा आया है वही मिनट इसमें केवल जोड़ देना है, तो जोड़ देंगे उतना होगा। तो सात पचास है तो पंद्रह मिनट जोड़ेंगे, तो सात पचास के बाद दस मिनट जोड़ा तो आठ बज गया, आठ बजने के बाद पाँच मिनट और जोड़ेंगे क्योंकि पंद्रह मिनट है, तो ये आठ पाँच में फिर ये तब्दील होगा। तो ये प्रश्न पूछे जा सकते हैं इस तरीके से, थोड़ा सा घुमा के LCM में ही पूछे जाते हैं अधिकतर, तो ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अगला है महत्तम समापवर्तक, हमने आपको बता दिया है, इसके भी विधियां बहुत सारे हैं। महत्तम समापवर्तक का देख लीजिए, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर होता है। अब इसे आगे बढ़ेंगे भाग विधि द्वारा, और भाग विधि द्वारा इनका ये है, लेकिन हम ऐसे नहीं देते, हम दोनों संख्या तीनों संख्या एक साथ रख देते हैं, देखते हैं कि तीनों में एक साथ किस संख्या से वो कट जाएगा, भाग दे के देख लेते हैं। और यहाँ पे एक प्रश्न के लिए हमने यहाँ आपको रोका था कि भिन्नों का लसा तथा मसा कैसे निकालते हैं। तो लसा मसा तो आपको आता है, तो भिन्नों का लिखेगा तो याद रखिएगा भिन्नों का लसा तथा मसा निकालना हो तो सबसे पहले लसा जान लेते हैं। तो लसा निकालने के लिए हम क्या करते हैं, लसा निकालने के लिए अंशों का पहले लसा निकालते हैं और हरों का मसा निकाल लेते हैं। अंशों का लसा निकाल लेते हैं और हरों का मसा निकालते हैं। देखिए जब भी लसा पूछे और मसा पूछे कैसे याद करेंगे, दोनों में उल्टा हो जाता है, एक दूसरे का अपोजिट हो जाते हैं। तो लसा पूछ रहा है तो ऊपर में लसा और नीचे में मसा, ऊपर में यानी अंश ऊपर होता है, हर नीचे होता है। तो जब भी भिन्न है, भिन्न मतलब बट्टा में ऐसे, जब भी भिन्न है तो ऊपर वाला का, ऊपर वाला का वो अंश होता है कि ऊपर वाला का लसा, क्योंकि प्रश्न में लसा है, ऊपर वाला का लसा नीचे मसा। अगर मसा निकालने के लिए पूछता है तो मसा पूछ रहा है ना, तो ऊपर क्या हो जाएगा बाबू, मसा, और नीचे क्या हो जाएगा, लसा। तो इस तरीके से आप निकाल सकते हैं। इसको समझाना नहीं पड़ेगा क्योंकि वही विधि वो अपनाएंगे कि कैसे निकालना है। अगर यहाँ पे देखा जाए, एक उदाहरण लेते हैं कि पाँच पाँच पच्चीस आठ दो अड़तालीस ऐसे है का लसा ज्ञात कीजिए। इसका क्या ज्ञात करना है, लसा ज्ञात करना है। तो ऊपर वाले का हम क्या करेंगे, लसा ज्ञात करना है, लसा निकालेंगे। पाँच पाँच पच्चीस का लसा कितना हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा। पाँच पाँच पच्चीस का लसा कितना हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा। निकाल लीजिए, ऐसे निकालेंगे पाँच कमा पाँच कमा पच्चीस, पाँच से जाएगा पाँच कम पाँच, पाँच कम पाँच, पच्चा पच्चीस। अब दोनों गुणा कर दिए, पच्चीस आ गया। तो ये हो गया आपका ऊपर वाला, क्या ऊपर वाला हो गया आपका लसा पच्चीस। नीचे वाला का मौसा कितना होगा, क्योंकि नीचे उल्टा हो जाता है कि मौसा निकालना होता है, तो नीचे वाला का मौसा यानी हर का मौसा कितना हो जाएगा, तो इसको निकाल लीजिए। आठ दो अड़तालीस का कितना होगा, तो वैसी संख्या जो सबसे कट जाए, तो सबसे पहले छोटी संख्या देख लेंगे, दो है तो यहाँ पे दो देख लेंगे, या तो ऐसे निकाल लीजिए जैसे मैं हम यहाँ आपको बताते हैं, आठ दो अड़तालीस, तीनों क्या है बाबू, सम संख्या है, तो सम संख्या है तो दो से भाग लग जाएगा, तो दो से भाग लग, तीनों कटना चाहिए, याद रखिएगा मौसा निकालते समय तीनों कटना चाहिए। तो दो चौका आठ, दो एकम दो, और ये हो जाएगा दो दूनी चार, चार दूनी आठ, चौबीस। अब ये किस संख्या से कटेगा, तो बीच में एक आ गया, यानी एक तो एक ही से कटेगा, तीनों संख्या कटना चाहिए, दो से ये दोनों कट जाएगा, लेकिन दोनों नहीं कटाना होता है, मैं तीनों कटाना होता है। तीन संख्या देना है तो तीनों कटाना है, चार संख्या देगा तो चारों कटाना है। मौसम है, ये मौसम में रूल है, अगर इस तरीके से करते हैं तो। तो यहाँ देखा जाए तो आंसर क्या हमें मिल रहा है, दो मिल रहा है। तो यहाँ पच्चीस बट्टे दो मेरा आंसर हो गया। तो पच्चीस बट्टे दो इसमें दिया है कि नहीं बाबू, दिया है पच्चीस बट्टे दो।
क्लियर हो गया। तो ये, ये हो गया। अगला प्रश्न आपके सामने है, बना लीजिएगा। दशमलव संख्याओं का लसा तथा मसा कैसे निकालते हैं। मान लीजिए ये संख्या दे दी गया, कुछ नहीं करना है, जब भी दशमलव हटाना होता है दशमलव हटा देंगे और उस तरीके से बना देंगे, अब फिर दशमलव चढ़ा देंगे। जैसे तीन दशमलव छः दिया है तो दशमलव हटाने के लिए एक तो हम एक लिखते हैं और कितने अंक के बाद है, तो आप देखिएगा कि छः जो है एक अंक के बाद दशमलव, छः के बाद क्या है दशमलव है, यानी एक अंक के बाद दशमलव है, तो एक जीरो यहाँ बैठा देंगे। तो पहला का कितना हो जाएगा छत्तीस बाई दस हो जाएगा, दूसरा का क्या हो जाएगा, दूसरा का हो जाएगा बारह बाई दस हो जाएगा क्योंकि एक अंक के बाद है। तीसरा क्या हो जाएगा चार बट चार आठ हो जाएगा बटे दस, चार आठ, क्योंकि एक अंक के बाद है इसलिए दस आ रहा है। अब तीनों का नीचे क्या मसा निकालेंगे तो दस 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 है तो मसा वही संख्या हो जाएगी, ऊपर का निकाल लेंगे तो ये एक सौ चौवालीस आ जाएगा, लसा निकाल लेंगे। अब एक सौ चौवालीस बटे दस आ गया तो एक अंक के बाद दशमलव बैठाएंगे तो चौदह दशमलव चार आपका आंसर हो जाएगा। इसी तरीके से अगला प्रश्न है, मसा कैसे निकालेंगे, उल्टा कर देना एक और। अब एक और महत्वपूर्ण प्रश्न जो निश्चित रूप से पूछे जाते हैं, दो संख्याओं के लसा तथा मसा में संबंध। दो संख्याओं के बहुत बेहतरीन सा प्रश्न है और यहाँ ये प्रश्न निश्चित रूप से डाल दिया जाता है। दो संख्याओं का लसा और मसा निकालने के लिए होता क्या है कि आ, कुछ करना नहीं होता। मैं इसको हटा देता हूं, प्रश्न पे आता हूं डायरेक्ट। ये पूछ दे दो संख्याओं का लसा मसा संबंध क्या है, तो याद रखिएगा यहाँ पे जब दो संख्या दिया गया है, जैसे मैं प्रश्न से हम हल कर लेते हैं, यहाँ इन्होंने दिया दो संख्याओं का लसा तथा मसा क्रमशः है 360 और 12। यदि एक संख्या बहत्तर है तो दूसरी संख्या ज्ञात कीजिए। ये ही प्रश्न अधिकतर सीटेट में भी अदर जगह पूछा जाता है। पूरा लेकिन कंसेप्ट क्लियर रखिए। ये बताइए कौन सा संख्या होगा, बहुत आसान होता है। लसा मसा को एक साथ गुणा कर दीजिए और दोनों संख्या को एक साथ गुणा कर दीजिए। लसा मसा को एक साथ गुणा कर दीजिए, दोनों संख्या को एक साथ गुणा कर दीजिए। जैसे में होता क्या है, यहाँ पे दो संख्या दिया गया है को यदि एक संख्या बहत्तर है, एक संख्या बहत्तर है और एक संख्या हमको पता नहीं है, वहां एक्स मान लेते हैं और इधर क्या कर लेंगे, लसा मसा को गुणा कर दीजिए, 360 गुणे बारह। यही आपका मेन है, याद रखिएगा। जो नहीं दिया होगा वो आप एक्स मान लेंगे। हो सकता है यहां मसा नहीं दिया हो, दोनों संख्या दिया हो तो दोनों संख्या लिख देंगे और मसा के जगह एक्स कर देंगे। हो सकता है लसा नहीं दिया हो तो लसा के जगह एक्स दे देंगे। कोई एक संख्या नहीं देगा, अब बाकी सब दिए रहता है। कोई एक संख्या आपको नहीं देगा, बाकी सब दिए रहता है और आसान तरीके से आप कर सकते हैं। तो क्लियर हो गया। जहां नहीं दिया रहेगा वहां पे एक्स लिख देंगे और बाकी समीकरण यहीं बैठा देंगे। ये पहली संख्या है, ये दूसरी संख्या है, ये लसा है, ये मसा है। ये उल्टा सीधा कर सकते हैं, लसा मसा इधर उधर, क्योंकि गुणा है इसमें कोई दिक्कत नहीं। ये भी पहली संख्या दूसरी संख्या इधर उधर कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अब इतना क्लियर हो गया ना कि कोई जो संख्या नहीं दिया रहेगा वहां एक्स लिख देना है।
अब ये बनेगा कैसे? कुछ नहीं करना, 360 गुणे बारह है, जब भी इधर से कोई संख्या जाएगा तो नीचे बैठ जाएगा, जब भी इधर से कोई संख्या जाएगा नीचे बैठ जाएगा, इधर से मान लीजिए कोई संख्या जाएगा तो नीचे बैठ जाएगा, लेकिन एक्स जिधर आएगा उधर वाले छोड़ देते हैं और इधर वाले को नीचे बैठा देते हैं। जिधर एक्स होता है उधर वाली संख्या को नीचे बैठाते हैं। कोई इधर एक्स है क्योंकि एक्स ही निकालना होता है, तो इधर वाली संख्या को हमने नीचे बैठाया, ये हो गया बहत्तर। अब इसको काट देंगे, बारह चौक बहत्तर, ये हो गया छः और ये छः छः के छत्तीस, साठ। मेरा करेक्ट आंसर दूसरी संख्या कौन है? साठ। क्लियर तरीके से बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। यही तो आपका LCM और HCF था। मुझे लगता है इस वीडियो में आपका एक टॉपिक निश्चित रूप से क्लियर हो गया। अब एक प्रश्न आपसे पूछेंगे, आसान सा सवाल, मुझे लगता है कि आप दे देंगे तो अच्छा रहेगा। ये सवाल है छत्तीस और साठ का सबसे छोटा सार्वगुणज, अठारह और पैंतालीस का सबसे सार्वगुणनखंड बराबर है, बीच में भाग है, दोनों का निकाल लीजिए। सबसे छोटा सार्वगुण, सार्वगुणज मतलब क्या होता है, कमेंट सेक्शन में बताइए। सबसे बड़ा सार्वगुणनखंड मतलब क्या होता है, कमेंट सेक्शन में बताइए। इसका आंसर क्या होगा जल्दी बताइए। बीस, तीस, चालीस, दस क्या होगा? एक टॉपिक आज हमने समाप्त कर दिया बाबू, बहुत दिनों से आप लोग दिक्कत में थे कि कैसे क्या होगा, एक टॉपिक समाप्त करें। धीरे धीरे मैं करूंगा, कोशिश करता हूँ, समय बहुत अभाव है, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि आपके जो भी चीज़ें हैं वो क्लियर किए जाए। ये हो गया, बन गया आपका। तेजी से बनाइए सार्वगुण गुणज और सार्वगुणखंड, ये प्रैक्टिस से ही आएगा, तेजी से बनाइए, बन गया, बहुत बढ़िया। अब इसको देख लीजिए आपका कितना आंसर है। ये इस तरीके से इन्होंने बनाया है, ये लंबा तरीका है। भाग दिया 180 आया आपका LCM, 9 आया आपका HCF यानी मौसा, दोनों को भाग दिया तो ये 20 आ रहा है शायद आंसर, आप मिला लीजिएगा। तो ये था आज के प्रश्न का उत्तर भी आपको हमने बता दिया, और ये था आज का वीडियो। मुझे लगता है कि आपको अच्छा लगा, अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, और कोशिश कीजिए टू दी पॉइंट पढ़ने का। जैसे किसी ने कहा सर केवल अकाउंट्स है, तो पढ़िए ना अकाउंट्स, जो भी दिया गया पढ़िए। अब तो इतना तेज़ी से किया है कि आपका मैं पचास नंबर क्लियर करवा दूं तो बहुत ज़रूरी हो जाएगा, कुछ चीज़ें हो जाएगा। और जो भी चीज़ें हैं ना अकाउंट्स है, उसमें हमने बुक भी डाल दिया है अकाउंट्स वाला, तो उसको पढ़ लीजिए। कुछ चीज़ें हैं वो हमने डाल दिया है। और एक और पीडीएफ जो पेड सीरीज़ लिए होंगे, एक पीडीएफ हमने डाला होगा पुराना वाला, तो उसमें देखिएगा जो भी पीडीएफ है ना उसमें वो टॉपिक को टिक करते हुए केवल पढ़ लीजिए, सब में पीडीएफ देखिए, क्वेश्चन आंसर। और प्रीवियस ईयर बना रहे हैं तो बनाते रहिए, क्योंकि वहाँ से प्रश्न निश्चित रूप से रहेंगे, वहीं से आगे पीछे रहेंगे लेकिन रहेंगे। प्रीवियस ईयर जरूर बनाते रहिएगा, और साथ में जब भी टाइम मिले, और साथ में एक चीज़ और कीजिएगा कि टू डी पॉइंट जो भी पीडीएफ देंगे उसमें पॉइंट जरूर खोजिए, जितना पीडीएफ है किसी, किसी ना किसी पीडीएफ में जरूर कुछ पॉइंट्स मिल जाएंगे, तो उसको देख के पढ़िए। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक देखते रहें, बने रहें Hindi Club पे। धन्यवाद, बाय बाय।
सब्सक्राइब कीजिए Hindi Club को, दबाइए इस बेल आइकॉन को ताकि हमारा वीडियो आपको मिले सबसे पहले। शेयर करें अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी इसका लाभ उठा सके। ये सब बिल्कुल फ्री है।